सो, पिछले वीडियोस में हम लोगों ने प्रॉब्लम नंबर एट, प्रॉब्लम नंबर नाइन का दोनों ही कंडीशन और प्रॉब्लम नंबर एट ये सारे ही डिस्कस कर लिए हैं। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रॉब्लम नंबर टेन, ठीक है। ये पहला वीडियो होगा और ये दूसरा वीडियो होगा, दोनों अलग-अलग वीडियो में हम इसको डिस्कस करेंगे। सो प्रॉब्लम नंबर ए क्या है यहाँ पे देखिए, this is find the force on a square loop placed at shown in the figure twenty four A, ठीक है, near an infinite straight wire both the loop and the wire carry steady current I. तो हमें इस पे कितना फोर्स लग रहा है इसके वजह से, ये जो हमारा इनफाइनाइट straight wire है इसके वजह से square loop पे कितना फोर्स लग रहा है वो हमें निकालनी है। और इसमें ये भी बताया गया है कि दोनों जो है वो स्टेडी करंट कैरी कर रहा है आई, ठीक है। ये जो है वो square loop है तो इसका डिस्टेंस जो है वो ए हो गया और ये इसको, ये जो वायर है उससे square loop का डिस्टेंस एस है। तो चलिए ये वाला प्रॉब्लम जो है डिस्कस करते हैं। बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम है और एकदम शांत दिमाग रख के आराम से आपको सीखनी है क्योंकि ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये हमारा सिचुएशन है जिसमें कि एक इनफाइनाइट वायर है और ये साइड है आपको गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें किसके वजह से किस पे फोर्स निकालना है वो पहले समझना है, ठीक है। तो ये जो वायर है, ये जो इनफाइनाइट वायर है, इसके वजह से इस square loop पे कितना फोर्स लग रहा है वो हमें निकालना है, ठीक है। देखिए अब इस square loop को आपको क्या करनी है, अब इसका डायरेक्शन सबसे पहले आपको लेनी है, ठीक है। ये करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो आपको वायर को जो है, जैसे ये मान लीजिए कि ये आपका वायर है और आपको इसको ऐसे पकड़नी है, ठीक है। तो ये जो डायरेक्शन आपका थंब जो बता रहा है ये आपका डायरेक्शन है करंट का और ये आपका डायरेक्शन हो गया Magnetic Field का। जैसे कि ये जो पॉइंट है ये डिनोट कर रहा है कि out of the page magnetic field आ रहा है और ये कुछ इस तरह से राउंड होके जा रहा है, ठीक है। कुछ ऐसे आ रहा है आपका Magnetic Field, ये इनटू द पेज, ये आउट ऑफ द पेज, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये क्या डायरेक्शन हो गया, ये माइनस जेड कैप डायरेक्शन हो गया और ये जेड कैप डायरेक्शन हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने कोऑर्डिनेट ड्रॉ कर दी है, आप अच्छे से समझ पाओ इसको, ठीक है। तो अब सबसे पहले हमें फाइंड करनी है सेक्शंस। सेक्शंस हमें लेना है लूप का और फिर देखना है कि लूप पे कितना कितना फोर्स लग रहा है इस वायर की वजह से। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ए बी और डी, ये जो सी डी है ये दोनों सेक्शंस को कंसिडर कर लेते हैं। देखिए ये A B and this is C D. तो सबसे पहले देखिए force on A B part of loop due to current carrying infinite wire. ये फॉर्मूला जो है वो मैंने आपको बता दिया है, पिछले वीडियोस में भी मैंने बताया है, ठीक है, इस वीडियो में भी मैं बता देती हूँ।
कि कोई भी जो लाइन करंट होता है उसका फॉर्मूला होता है force D F M is equal to I cross B into D L. Surface current के लिए होता है D F M is equal to K cross B into D A. Volume के लिए होता है D F M is equal to J cross B into D tau, ठीक है। ये लाइन करंट होता है, ये सरफेस करंट और ये वॉल्यूम करंट। तो ये सारे फॉर्मूलाज मैंने आपको नोट डाउन करा दिए थे फर्स्ट वीडियो में ही, जो ग्रिफिथ का magnetostate का फर्स्ट वीडियो है वो उसमें करा दिए थे, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं डायरेक्टली इसको यूज़ कर रही हूँ। देखिए F A B is equal to I L cross B, ये आ गया। So magnetic field due to infinite wire, so magnetic field due to infinite wire क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया है, एक बार और बता देती हूँ। ये सेमी इनफाइनाइट के लिए है। Magnetic field due to infinite wire क्या होता है, theta one is equal to theta two आ जाता है। इसमें हमें वैल्यूज पुट करनी होती है थीटा वन और थीटा टू की। तो इनफाइनाइट के लिए theta one is equal to theta two is equal to ninety degree, यहाँ पे आएगा B is equal to mu naught I upon two pi D, ठीक है। तो ये Magnetic Field हम यहाँ पे पुट करेंगे यहाँ पे, और हम देखेंगे कि हमारा जो फोर्स है वो कितना लग रहा है। F A B is equal to I A minus X cap हो गया, ए जो है वो आपका ये जो लेंथ है वो है, और माइनस एक्स कैप डायरेक्शन इस डायरेक्शन में हो गया। देखिए माइनस एक्स कैप डायरेक्शन कुछ इस डायरेक्शन में जा रहा है करंट, तो इस डायरेक्शन में माइनस एक्स कैप डायरेक्शन हो गया, ठीक है। और आपको जो Magnetic Field है वो जेड कैप डायरेक्शन में है, देख सकते हो आप जेड कैप डायरेक्शन में है, तो mu naught I upon two pi S, यहाँ पे एस डिस्टेंस पे है इसलिए ये एस हो गया, ओके। तो चलिए आगे बढ़ते देखते हैं इसका क्या क्या सॉल्यूशंस निकलता है। ये देखिए, सो, यहाँ पे आपको क्रॉस प्रोडक्ट करनी है, ये हो जाएगा F A B is equal to X crop X cap cross Z cap, यहाँ पे आ गया वाई कैप, और एफ ए बी का वैल्यू आपको मिल जाएगा mu naught I square A upon two pi S minus Y cap direction में, ठीक है। सो ए बी सेक्शन पे कितना फोर्स लग रहा है वो आपको मिल गया। Similarly force on the C D part due to current carrying infinite wire. उसी तरह फिर हम फोर्स निकालेंगे सी डी पार्ट पे कितना फोर्स लग रहा है। देखिए ये जो आपका पार्ट है दिस इज सी डी, इस पार्ट पे कितना फोर्स लग रहा है वो भी निकालते हैं। F C D is equal to I L cross B, L जो है वो एक्स कैप डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे ए एक्स कैप और ये ए प्लस एस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये एस इसका डिस्टेंस है, ये एस है और ये ए भी ऐड हो जाएगा क्योंकि हमें इस वायर को लेना है, तो ये एस हुआ और ये ए ऐड हो गया। सो Magnetic Field कितना हो गया, mu naught I upon two pi A plus S Z cap direction में। इसको आप सॉल्व करोगे आपको मिलेगा F C D is equal to mu naught I square A upon two pi A plus S, this is Y cap direction. तो सी डी के लिए और ए बी के लिए हमने यहाँ पे फोर्स निकाल लिया, ठीक है। तो यही हमारा नेट Magnetic Field होता है। बाकी इसके लिए जब आप निकालोगे इस दोनों के लिए तो ये दोनों जो है वो ज़ीरो आता है। चलिए ये भी निकाल के देखेंगे ज़ीरो कैसे आ रहा है। तो ये दोनों जो है वो हमने अब फाइंड कर लिया। अब चलिए देखते हैं।
So net magnetic field, इन दोनों के वजह से नेट Magnetic Field कितना हो जाएगा, F is equal to A B plus F C D, ये दोनों को आपको ऐड कर देनी है, ठीक है। यहाँ पे माइनस कॉमन आ गया, ये सॉल्यूशन आप करोगे, बहुत ही ईजी है ये सॉल्यूशन, ये आपको समझाने की उतनी ज़रूरत नहीं है। तो ये आ गया आपका यहाँ पे values, this is F net is equal to mu naught I square A upon two pi. इसको सॉल्व करिए, F net is equal to mu naught I square A square upon two pi S A plus S and this is minus cap minus Y cap direction. अब देखिए ये तो एफ नेट हमारा निकल के आ गया, लेकिन बी सी पार्ट पे कितना फोर्स लग रहा है वो भी अब हम देखेंगे, ठीक है। Force on part B C due to infinite wire, infinite wire की वजह से बी सी जो ये हमारा पार्ट है उस पर कितना फोर्स लग रहा है। सो, देखिए F D F B C is equal to I D L cross B, मैंने आपको ये फॉर्मूला बता दिया है। D F B C is equal to I D Y Y cap cross mu naught I upon two pi Y Z cap. अब ये वाई कैसे आया, ये देखिए यहाँ पे जो है, यहाँ पे Magnetic Field हमारा वेरी कर रहा है, ठीक है। जब आप Magnetic Field को देखोगे, जैसे इस वायर की वजह से जो Magnetic Field यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है, तो जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो ये Magnetic Field जो है इस डायरेक्शन में वेरी करेगा, ठीक है। यहाँ से आप मेज़र करिए, यहाँ से यहाँ दूरी पे है, यहाँ से यहाँ दूरी पे है, यहाँ पे है, ठीक है। तो ये वेरी कर रहा है, लेकिन आप इसको कंसिडर कर रहे हो तो ये तो कांस्टेंट है, इसका जो है देखिए एस डिस्टेंस पे है और ये एस प्लस ए डिस्टेंस पे है, तो इसको हम ले सकते हैं। लेकिन ये साइड जब हम लेंगे तो ये साइड लेने की वजह से हमें यहाँ पे एक एलिमेंट को कंसिडर करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे मैंने डी वाई कंसिडर किया है और ये वाई डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो ये डी वाई के वजह से जो हमारा Magnetic Field है वो क्या हो जाएगा, magnetic field due to B C, B C का अगर हम इंटीग्रेशन करेंगे, यहाँ पे देखिए B C, B is equal to mu naught I upon two pi Y, ये हो गया, मैंने एलिमेंट के लिए लिया है जेड कैप डायरेक्शन में। So D F B C is equal to this is mu naught I square upon two pi D Y upon Y, ये आ गया। यहाँ पे देखिए इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको कुछ इस तरह का वैल्यू मिलेगा, this is Y cap into Z cap direction. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा F B C is equal to X cap mu naught I square upon two pi D से ए प्लस डी तक का इंटीग्रेशन होगा, ठीक है। ये देखिए ये कितना है, डी यहाँ पे मैंने लिख दिया, ये एस होगा, ठीक है। यहाँ पे आप डी भी ले सकते हो, एस भी ले सकते हो। So this is S to A plus S, ठीक है, ये है ए प्लस एस। तो ये एस से ए प्लस एस तक होगा। देखिए एस से ए प्लस एस, यही यही सेगमेंट है हमारा, तो ये इंटीग्रेशन का लिमिट हो जाएगा वाई में। और ये जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा एक्स कैप डायरेक्शन में mu naught I square upon two pi, this is ln Y, इसका इंटीग्रेशन हो गया लॉन वाई ए से A plus D. Okay, so F B C is equal to mu naught I square upon two pi ln A plus D upon D, ये सॉल्व करके आपको मिल गया। उसके बाद जब आप ए डी के लिए निकालना चाहते हो, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा, माइनस कैप डायरेक्शन में मिलेगा, ठीक है, माइनस एक्स कैप डायरेक्शन में मिलेगा। F E D is equal to minus X cap mu naught I upon two pi ln A plus D upon D. तो ये जब आप दोनों को प्लस करोगे, ये दोनों को जब आप प्लस करोगे तो आपको एफ नेट जो है वो ज़ीरो मिल जाएगा, ठीक है।
बी सी और डी ए, बी सी और डी ए की वजह से जो आपको मिलेगा फोर्स जो लगेगा, this one and this one, ये दोनों, ठीक है, this is D A, D A and B C. तो ये दोनों के वजह से जब आपको फोर्स निकालना है तो वो हो जाएगा ज़ीरो। तो एफ नेट कितना मिल गया, एफ नेट आपको मिल गया दिस इज़ ए बी और सी डी की वजह से। तो ए बी और सी डी की वजह से हमने निकाल लिया है एफ नेट पिछले ही पेज में। So F net is equal to mu naught I square A square upon two pi S A plus S, this is minus I Y cap direction. तो ये आपका एफ नेट निकल गया। यहाँ पे हमें क्या फाइंड करनी थी, यहाँ पे देखिए ये हमें फाइंड करना था कि square loop पे कितना फोर्स लग रहा है इस इनफाइनाइट वायर की वजह से, ठीक है। देखिए एक बार क्वेश्चन भी दिखा देती हूँ। So find the force on square loop placed as shown in the figure near an infinite straight wire. तो हमने इसके लिए निकाल लिया, इसके वजह से इस पे कितना फोर्स लग रहा है। तो ये हो गया आपका यहाँ पे कंप्लीट। इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपको लग रही है, कहीं पे भी समझने में दिक्कत हो रही है, तो आप मुझसे एक बार पूछ लेना कमेंट सेक्शन में। Okay, that's it in this video. Thanks for watching.